हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका इस चैनल पे। इस वीडियो में हम देव उठनी एकादशी पर्व से संबंधित टॉप महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आए हैं, जो आपके gk के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सो गाइस, वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। यदि आप इस चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। So without wasting your time let get started. पहला प्रश्न देखते हैं। देखिए, देव उठनी एकादशी पर्व किस तिथि को मनाई जाती है? देव उठनी एकादशी पर्व किस तिथि को मनाई जाती है? इसका आंसर है कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी को। इसके बारे में देख लेते हैं। नवंबर महीने यानी कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली एकादशी को देवोत्थान, देवउठनी और प्रबोधिनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। मान्यता है कि इस एकादशी की तिथि पर भगवान विष्णु जागृत होते हैं, यानी शयन काल को पूर्ण करते हैं और पुनः पृथ्वी की बागडोर अपने हाथों में ले लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, दीपावली पर्व के 10 दिन बाद क्या पर्व मनाते हैं? क्या बोला गया है? दीपावली पर्व के 10 दिन बाद मतलब 11वें दिन कौन सा पर्व मनाई जाती है? इसका आंसर है देव उठनी एकादशी पर्व। दीपावली पर्व कार्तिक मास की अमावस्या में मनाई जाती है। ठीक इसके 10 दिन बाद मतलब 11वें दिन कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी को देव उठनी एकादशी पर्व मनाते हैं। इस दिन से मांगलिक कार्यों की शुरुआत की जाती है। नेक्स्ट में आते हैं, देव उठनी एकादशी पर्व में किसके विवाह की रस्म की जाती है? क्या बोला गया है? देव उठनी एकादशी पर्व में किसके विवाह की रस्म की जाती है? इसका आंसर है तुलसी विवाह की। ओके, इस दिन गन्ने के मंडप बनाकर उसमें भगवान शालिग्राम की प्रतिमा एवं तुलसी का पौधा रखकर उनका विवाह कराया जाता है। देव उठनी एकादशी ग्यारस पर मंदिरों व घरों में भगवान लक्ष्मी नारायण की पूजा अर्चना की जाती है और गोधूली बेला में तुलसी विवाह करने का पुण्य लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान विष्णु 4 मास की निद्रा के बाद कब उठते हैं? क्या बोला गया है? पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान विष्णु 4 मास की निद्रा के बाद कब उठते हैं? इसका आंसर है देव उठनी एकादशी पर्व को। ओके, देखिए, पौराणिक कथाओं के अनुसार शंखासुर नामक एक बलशाली असुर को देवताओं की प्रार्थना पर भगवान विष्णु शंखासुर से युद्ध करने गए। कई वर्षों तक शंखासुर से भगवान विष्णु का युद्ध हुआ। युद्ध में शंखासुर मारा गया। युद्ध करते हुए भगवान विष्णु काफ़ी थक गए और क्षीर सागर में अनंत शयन करने लगे। 4 मास सोने के बाद कार्तिक मास की शुक्ल एकादशी के दिन निद्रा से उठे। इस दिन को देव उठनी कहा जाता है और अनेक कथाएं प्रचलित है, लेकिन हम याद रखेंगे 4 मास की निद्रा के बाद देव उठनी के एकादशी के दिन भगवान विष्णु उठते हैं। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन में आते हैं, देव उठनी एकादशी कार्तिक मास में और देवशयनी एकादशी किस तिथि में मानते हैं? कौन सी? देवशयनी एकादशी किस तिथि को मानते हैं? इसका आंसर है आषाढ़ मास की शुक्ल एकादशी को। ओके, भगवान विष्णु आषाढ़ मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी को देवशयन करते हैं। इस दिन से चतुर्मास आरंभ होते हैं और देव उठनी तक चलता है। सो गाइस, इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.